आज मेरा DRC फिटनेस जिम में यहाँ पे विशाली नगर राथी टांक स्थित यहाँ पे इंविटिशन मिला मुझे अभी रिसेंटली मैं गिनीज बर्ड रिकॉर्ड बना के आई हूं कश्मीर से कन्या कुमारी रन करके और यहाँ पे मुझे इंवाइट किया गया मेरे सम्मान में और साथ में हमारे वाट के पाश्चत जी थे चंदेश सांतला जी बहुत अच्छा लगा उन्होंने इंविटिशन दिया और काफी लोगों से मिली मैं सब लोगों के साथ करना चाहती थी और बहुत बहुत शुक्त कामना ही देती हूं सूफिया आज वाट साट की हमारी बेटी सूफिया जिसने गिनिस बुक में अपना नाम रिकॉर्ड करवाया है चार जार किलोमेटर ऐटी सेवन डेज में इसने कंप्रेट किये हैं उसके सौगत और संबान के लिए हमने डियार से जिम पर आज हमने एक प्रोग्राम रखा था और उसी के तहत उनका हमने आज सौगत और संबान किया है हमारा इसका पीछे उद्दिश्य के मातर यही है कि आज के दौर में जो गल्स हैं जो महला हैं वो भी इंस्पायर हो सके और भविश्य में वो भी सोच सके कि हम इस लेवल तक आगे तक हम जा सकते हैं और हम भी अच्छीव कर सकते हैं उसी को देखके यह आज आयोजन किया आज हमारे सूपया जी जो हमारे अजमेर की जो एक लेडी है जिनोंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है उनने जिसके खुशी में आज हम लोग यहाँ पर हमने उनका सम्मान किया डियार्ची फृटनस पे जब मुझे हमारे जो पारशाद हैं वार्ड के चंदेज जी से जब कि बहुत बड़ी बात है हम लोगों के लिए और एक अजमेर जैसे सहर से निकल कर इतने वर्ड रिकॉर्ड बनाना अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट है तो उनकी हमने स्वागत के लिए आज हमने यहां पर एक आरेकरम पर रखा है चेतन मिरे नाम चेतन है और म मैं सुप्ता जी को बहुत बहुत दर्माद बोलूँगा कि उन्होंने यहां पर आकर हम लोगों को एक प्रेड़ना दी और आगे रन करने और आगे के अचीवमेंट के लिए उन्होंने बताए कि फिटनेस की लिए हम को क्या क्या करना थी दियार्सी फिटनेस में आज हम लोगों ने अजमेर का प्राउड हम कह सकते हैं कि सूफिया खान जो अल्टर रॉनर है अभी हाल ही में यह गिनीज बुक का जो सर्टिफिकेट है वो ले करके आई हैं और आगे इनके उद्देश हैं कि लंबी दौर जीतेंगी और जरूर पू प्रागत भी किया और उनसे उनके अनुभाव जाने के उन्होंने किस तरह से यह पूरा करा और आगे उनके क्या फीचर रहेंगे किस तरह से वह मोटिवेट करेंगी गर्स को और लेडीस को हमें अच्छा लगा कि उन्होंने इतना स्ट्रगल करके भी अपना जो अबिल